तो वहीं प्रदेश के बेरोजगार युवाओं ने कौशल विकास मंत्री सौरभ बहुगुणा से मुलाकात कर उनके विभागीय परीक्षा परिणाम जल्द जारी करने की मांग की। वहीं बेरोजगार संघ के अध्यक्ष बॉबी पवार ने कहा कि एसटीएफ ने वीपीडीओ भर्ती मामले में जिस तरह से बड़े अधिकारियों को गिरफ्त में लिया है, उससे सरकार के प्रति उनका विश्वास और बढ़ा। साथ ही हम उम्मीद करते हैं कि जल्द अन्य आरोपी भी एसटीएफ की गिरफ्त में होंगे।
देखिए, मास्टरमाइंड तो हम कहेंगे नहीं क्योंकि वो मामला पुराना है, 2016 की बात है और उस दौरान थे मास्टरमाइंड, तो अभी वर्तमान में भी होंगे कहीं, परंतु जब इस प्रकार की गिरफ्तारियां होती है, बड़े अधिकारियों की गिरफ्तारी होती है या बड़े नेताओं की गिरफ्तारी होती है, तो सरकार के प्रति जनता का विश्वास जरूर बढ़ता है।
और चलिए खबरों में आगे बढ़ते हुए रुख करते हैं एक और बड़ी जानकारी का, जहां ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन के नरकोटा खांकरा दो किलोमीटर की मेन टनल आर पार हो चुकी है। आरवीएनएल और मैक्स कंपनी के अधिकारियों ने मेन टनल का फास्ट ब्रेक थ्रू का किया, जिसके बाद अधिकारियों और कर्मचारियों ने मजदूरों के साथ टनल के भीतर जश्न मनाया। आपको बता दें कि ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन पर नरकोटा से खांखरा के बीच दो किलोमीटर मेन टनल का ब्रेक थ्रू हो चुका है। प्रधानमंत्री मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट के तहत ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेल लाइन में पैकेज सेवन ए के पोर्टल दो में पहली मुख्य टनल का ब्रेक थ्रू किया गया। ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। Uttarakhand सरकार में कैबिनेट मंत्री सितारगंज से विधायक सौरभ बहुगुणा की हत्या कराने की योजना का पर्दाफाश हुआ है। पुलिस ने चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। कैबिनेट मंत्री के प्रतिनिधि उमाशंकर द्विवेदी ने कोतवाली में तहरीर देकर मुकदमा दर्ज कराया है। एसएसपी मंजुनाथ टीसी ने इस घटना का खुलासा किया। आपको बता दें कि अवैध खनन का धंधा बंद होने और गेहूं चोरी में जेल जाने पर कैबिनेट मंत्री सौरभ बहुगुणा को जेल में बंद अभियुक्तों को 20 लाख की सुपारी दी गई थी। पुलिस ने आरोपियों के पास से कार के साथ नकदी भी बरामद की। तो वहीं चमोली में पांचवें धाम श्री हेमकुंड साहिब जी के कपाट आज दिनांक 10 अक्टूबर 2022 को विधि विधान के साथ बंद कर दिए गए। सुबह होने से पहले ही संगतों का आना शुरू हो गया था। सुबह 10 बजे हेड ग्रंथी भाई मिलाप सिंह जी ने अरदास की और सुखमनी साहिब जी के पाठ की समाप्ति प्रातः ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर की गई। इसके पश्चात रागी जत्थे द्वार दरबार हॉल में उपस्थित संगतों को गुरबानी कीर्तन सुनाकर निहाल किया। इस वर्ष की यात्रा की समाप्ति की अरदास कर बैंड बाजों की धुनों के साथ धूमधाम से पंच प्यारों की अगुवाई में गुरु साहिब जी के स्वरूप को सुखासन स्थान पर सुशोभित कर दिया गया। वहीं Uttarakhand में पुलिस प्रशासन एक्शन में नजर आ रहा है। पुलिस ने दूसरे राज्यों में बैठकर Uttarakhand प्रदेश में साइबर घटनाओं को अंजाम देने वाले अपराधियों पर शिकंजा कसने की पूरी तैयारी की है। पुलिस ने अपराधियों की कुंडली खंगालने के लिए पुलिस टीमें और अन्य राज्यों के लिए रवाना की हैं।
तो वहीं हल्द्वानी के गौला नदी, शेर नाले और नंधौर नदी का रौद्र रूप देखने को मिला। हल्द्वानी सितारगंज मार्ग पर पड़ने वाले शेर नाले में भारी पानी आ जाने से हल्द्वानी सितारगंज मार्ग चोर गुलिया में बंद हो गया। आलम यह है कि रोडवेज बस चालक ने सवारियों की जान को खतरे में डालते हुए बस को उफानते हुए नाले से पार किया, जहां नाले में पहुंचते ही बस बंद हो गई। तो वहीं Uttarakhand ने वक्फ बोर्ड की जमीनों पर अवैध कब्जों को लेकर अब समाज कल्याण मंत्री ने सख्त कदम उठाने की बात कही है। समाज कल्याण मंत्री चंदन राम दास ने विधानसभा में एक अहम बैठक बुलाकर विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए कि Uttarakhand में वक्फ बोर्ड की भूमि पर हो रहे कब्जों का निरीक्षण कर और जमीनों की पैमाइश कर अवैध कब्जे से जमीनों को बलपूर्वक खाली कराया जाए। इतना ही नहीं, ऐसे अवैध कब्जा धारकों के खिलाफ कार्रवाई भी हो। वहीं जिलाधिकारी ने ऋषिपर्णा सभागार कलेक्ट्रेट में जन समस्याओं को सुन उनका निस्तारण किया। जिलाधिकारी सोनिका जन सुनवाई में प्राप्त हो रही शिकायतों का निवारण करने के लिए अधिकारियों को उन्होंने निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने कहा कि आम जनता की शिकायतों का विभाग जल्द समस्या का निपटारा करे। सभी विभाग शिकायत पटल अपने विभाग से संबंधित शिकायतों की निस्तारण की स्थिति देखें। उधर Uttarakhand में भर्ती घोटाले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर आज राजधानी देहरादून के विधानसभा के बाहर यूकेडी कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया। इस दौरान यूकेडी कार्यकर्ता विधानसभा में घुसने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें बैरिकेड लगाकर रोका। विधानसभा के सामने ही यूकेडी कार्यकर्ताओं ने विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूरी मुर्दाबाद के नारे लगाते हुए पुतला दहन किया।